शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को धूर्णने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट डिपलॉई की भागरा पेट के पहाड़ी ओपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्पत शुर्ण पर जिसने आठ गोलियों के निशान अलू अजुन के पुश्पा ने सभी का दिल जीत लिया है वॉक्स ओपस हो या फिर सोचल मीडिया हो या फिल्म दे नियू शानल सो सभी पर पुश्पा की तारीफे हो रही है और सभी उनके पफॉर्मनस और पुश्पा राज के इंटर्स लोग की तारीफे कर रहे हैं पुश्पा राज का जो लोग है करली बालों के साथ ठीक मुस्टाच और वियर्ड के साथ वह ऐसा है जो उनकी किर्दार के बारे में काफी कुछ बया करता है अलू अजुन की एक खास बात यह है कि वह अपने किसी भी किर्दार की औ उन्होंने अपने एक इंटर्वियू में बताया था कि अलू अर्जुन के पुश्पा राज ट्रांस्फॉर्मेशन में रोज के एक से दो घंटे का समय लगता था अलू अर्जुन को बड़ी पेशेंट ली देर दो घंटे तक एक ही चेह पर बैठना पड़ता था और कभी के लोग के साथ साथ उनका आइकॉनिक डालोग जुकेगा नहीं साला और पर उनकी ये सिगनेचर हैंड मुवमेंट और दोनों ही एक सिंख में ये भी ना काफी वारल हुआ था बॉलिवर्ड सलिबिटी से लेकर क्रिकेटर्स ने और साथ ही उनके फैंस इस पर काफी वीड लखो और तरस पर उन्होंने अलु अर्जुन को एक हैंड मुवमेंट बारबा करते वे देखा था और फिर उन दोनों ने मिलकर उसको आजमाया और साथ ही डालोग के साथ सिंख भी हो रहा था और ऐसे इन दोनों डारेक्टर आक्टर की जोडी ने ये आइकॉनिक पुषपा फर्म आलोव आर्जुन की बेस्ट फिल्मों में से एक है और इस फिल्म के बाद बाक-टुबाक उनकी फिल्म में आने वाली है और उनका शेड्यूल काफी बिजी होने वाला है अभी दो पुषपा टुकी शोटिंग में काफी बिजी है और उसके बाद वेनु श्रीडाम के फिल्म आइकन के फिल्मिंग शुरू करने वाले हैं। उसके बाद वो पुड़ताला शिभा की भी एक Big Budget Untitled फिल्म में भी पीजें होने वाले हैं। केज अब डार्टर प्रशान्त हुए के साथ भी वो एक फिल्म करने वाले हैं। कि वो उनके साथ भी कॉलाबरेट करने वाले हैं। और साथी AR मुरुगा दौस भी उन्हें अपनी नेक्स फिल्म में कास्ट करने वाले हैं। इस परसन ये कह सकते हैं कि हम अलू अरजुन को सिल्वर स्टुन पर देखते ही रहने वाले हैं। तो आपका इस पर क्या कहना हैं हमें कॉमेंट्स में जरूर बताए। साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगती बलूँगी आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए, मस्कुर आते रहिए। बबाबाई। शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को धूनने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट जपलॉई की। भागरा पेट की पहाड़ियों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये। खून से लत्पत शोड़ पर मिले आठ गोलियों के निशान। पुश्पा टू में साड़ी कंगन नेल पॉलिश में अलू अर्जुन की लुक की असली कहानी क्या है। पुश्पा टू से अलू अर्जुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीस हुआ। तेड़ी गर्दन किये पुश्पा आज नीले रंग में पुता, शरीर पर साड़ी, एक हाथ में पिस्तॉल लेकिन उसी हाथ के नाखुनों पर नेल पॉलिश लगी है। हाथों में छन चमकते गोल्डन कंगन है, गले में कच्चे नीबू की माला, इस लुक की शोबा बढ़ाने का काम कर रही है। अलू अर्जुन का ये लुक चोकाने वाला था। लोगों ने उमीद की थी कि वो अपने सिगनेचर पोज में दिखेगा हाथ में बंदूक, बदन पर लूंगी बांदे या फिर दुश्मनों से लड़ रहा होगा। लेकिन दोस्तों ये लुक चितौर की गंगम्मा जातरा से प्रेरित है। क्या है गंगम्मा जातरा? अब उसके बारे में आपको थोड़ा बताते हैं, ये एक फोक फेस्टिवल है जिसे करनाटक और आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है। कर उनकी तरह शिंगार कर इस यातरा में हिस्सा लेते हैं। संभव है कि पुषपटू में अलू अर्जुन का गिरदार भी ऐसी यातरा में हिस्सा ले रहा होगा, तब ही उसने ऐसा वेश धरा हो। लेकिन तिरुपती में मनाया जाने वाली गंगंमा जातरा की कहानी बिलकुल विप्रीत है। लोग मानते हैं कि किसी जमाने में तिरुपती और आसपास की इलाकों पर पले गुंडेलू नाम का एक आदमी राज करता था। एकदम दुर्ष्ट दुराचारी किस्म का आदमी। महिलाओं पर अत्याचार करता, उनके साथ दुर्वयवहार करता। ऐसे समय में अभी लल नाम कए एक गाउ में देवी का जन हुआ। वो देवी बड़ी उने पर एक सुन्दर महिला बनी। पले गुंडलू की नजर उन पर पड़ी। उसने उनके साथ दुर्वयवहार करने की कोशिश की। देवी ने बदले में उस पर हमला कर दिया, लेकिन वो बच निकला। जाकर किसी अज्यात स्थान में छुब गया। उसे बाहर निकालने के लिए देवी ने एक यात्रा का आयोजन किया। तिरुपती के लोग विचित्रवेश धर कर बाहर निकलते। गंगम्मा को जिसे ही वो बाहर आया, तभी गंगम्मा देवी ने उसे मार डाला। अगर पुश्पा 2 में पुश्पा राज जात्रा में हिस्सा लेता है, तो मुम्किन है कि अपने किशी दुश्मन को मारने के लिए ही ऐसा करेगा। दोस्तों आप कितने एक्साइटेड है, पुश्पा अब रोल पुश्पा का रिलीज डेट अनाउंस करते ही पुश्पा के मेकर्ज ने बहुत बड़ा क्लैश कैसे मोल लिया। अलू अर्जुन की पुश्पा 2 की रिलीज डेट आ गई है, इस फिल्म के मेकर्ज ने वही वीकेंड चूस किया है जिस पर गदर 2 रिलीज हुई थी, ये फिल्म 15 अगस्त इस रिलीज डेट की अनाउंसमेट के साथ ही पुश्पा 2 के मेकर्ज ने बड़ी क्लैश मोल ली है, क्योंकि इसी दिन अजे देवन रोहिच छटी की सिंगम 3 रिलीज होने वाली है, पुश्पा 2 के मेकर्ज ने रिलीज डेट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीज किया, इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज पहनी हुई है, उनका चेहरा नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है, जिसमें उनोंने तीन सोने की अंगोठिया पहनी हुई है और कानी उंगी पर नेल पेंट लगा हुई है, और खून के मेकर लग रहा है कि मेकर्ज ने पुष्पराज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है, शायद उस कैरेक्टर को थोड़ा फ्विमिनिंग टच दिया गया है, या कुछ और एंगल भी हो सकता है, पहले तैयारी थी कि पुष्पराज को 2022 में रिलीस किया जाएग हाला कि बाद में फिल्म के डारेक्टर ने कहा कि KGF2 की वज़ा से उन्होंने अपनी पिक्चर रिशूट नहीं की है, वो चाते थी कि दर्शव को पूई तरह से संतुष्ट किया जाए, इसलिए उन्होंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया, पता इसलिए पिक्चर 15 अगस्त 2024 को रिलीस करेंगे, 15 अगस्त को गुरुबार पढ़ रहा है, ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडेड वीकेंड मिल जाएगा, दिक्कत यह है कि इसी तारीक के लिए रोहिद छटी की सिंगम 3 भी स्केडियूल्ट है, रोहिद ब मीर सिंग, दिपिगा पादुकोन, करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने वाले हैं, ये तो प्राइमरी री कास्ट हो गई, बाकी रोहिचेटी कॉमेडी गैंग भी इस फिल्म का हिस्सा होगी, वहीं पुष्पा 2 में अलु अर्जुन के साथ लिगू अक्टर हैं, एर पुष्पा 2 को रंगस थलम फेम सुकुमार डाइरेक्ट कर रहे हैं, आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे, पुष्पा 2 या सिंग्नम 3 हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहे हमारा चैनल पॉलिग्राद स्टूडियोज अबराने की कोई जरूरत नहीं, मेरे बेठे की एंट्री मतलब और बादमाशो को डिसेंट्री पुष्पोस अबश्टा गया मेरे बात करने का वक्त ही है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूँगा पुष्पा नाम सुनके फ्लावर समझे क्या फ्लावर में आई फायर है में पुष्पा दा रूल से अल्लू अर्जुन का अलग और डबल रोमांचित करने वाला कियोदार देखने को मिलेगा पुष्पा धरूल में दर्शुको को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा पहले पार्ट में पुष्पा ने शिखावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा ना उसकी इज़त करेगा वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा जिसमें देखने को मिलेगा कि गाउं वालों का भला करने वाला पुष्पा को पुलिस के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाउं पुलिस प्रशासन के खिलाफ खड़ा हो जाएगा पुष्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुष्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोड़ी जमेगी दूसरे पार्ट में श्री वली एक बच्चे की माँ बनेंगी इतना ही नहीं पुष्पा अपने दम पर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मूँवें पहुच गया था पूरी फूर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूवी में शीनू की पतनी दक्षाइनी ओर्फ अंसुयाब भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्शन ड्रामा फिल्म पुष्पाद राई साल 2021 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स आफिस पर तीन सो करोड रुपे से ज्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उउ अंतवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चाट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीकुल की भी बात आती है तो फैन्स इससे काफी उमीद रखते हैं बीएसपी पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीत कार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तयार कर लिये हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए डीएसपी ने कहा हर कोई पुषपा 2 फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सूकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधभुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत मेहनत और लगन से काम करें हैं डीएसपी ने पुषपा के समान था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा हम पुषपा 2 में उँटवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं लेगन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर्प्राइस पर काम चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुषपा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी कलियारिन पुषपा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिजनिस कर लिया है पुषपा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स ओफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुषपा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा है पुषपा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोल्ड माइनस टेली फिल्म्स के डारेक्टर मनिश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुषपाटू के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनिश राह ने एक इंटर्व्यू में पुषपाटू की रिलीज डेट से लेकर सुटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दिये गए इंटर्व्यू में मनिश सा ने कहा कि पुषपादा राइज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खुला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ओफिस पर तेज रफतार पकड़ी और आज ये फिल्म 100 करोन का आकराच छुने में कामयाब हुई मनिश सा ने पुस्पा 2 की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साब कर दिया कि पुस्पा 2 इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा उन्होंने बताया कि पुसपा 2 की सूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी पुसपा के पहले भाग की सूटिंग 210 दिन तक चलीग साल 2030 तक पुसपा 2 रिलीज हो क्या प्रभास की बाहुवली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुसपा 2 तोड़ पाएगी इस पर मरिश्चा ने कहा कि बाहुवली के पहले पार्ट ने 120 करोण की कमाई और पुसपा ने 3500 करोण रुपे कमाए दोनों के बीच का जो अंतर है वो खत्म हो चुका है और पुसपा और पुसपा बाहु बली से आगे जा चुकी अब यह देखना है कि आप पुसपा 2 बाहु बली 2 का रिकार्ड तोड़ देगी लोग का तो यह मानना है कि जो पुसपा 2 रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोन नहीं भलकी 1000 करोन तक का बिजनिस कर सकते हैं तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए किया पुश्पा 2 1000 करोनी फिल्म बनेगी फिर कब रिलीज होने जा रही है अलू अर्जुन की पुश्पा आखिर रिलीज से पहले किसने से देख लिया है क्या वाकई ये के जी अफ को टक कर देने को तयार है हेलो फ्रेंड्स आप देखरें बॉलिग्राफ स्ट्यूडियोज वें सोनी कजार दोस्तों पुश्पा के लिए फैंस की एकसाइटमेंट बढ़ती जा रही है और अब इसका जो काम है वो आगे भी बढ़ चुका है और एक साउथ के सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधा भाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली है आपको बता दें ये आक्टर है बुची बाबू इन्होंने इस सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लायू लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी गया था दिया से बात करते हुए बुची बाबू ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को इदेखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का किरदान माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुष्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुष्पा को को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जी अप की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश मे तहल का मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बूची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने का है वैसा होता है कि नी क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है इंदजार कर रहे हैं अगर most awaited film बोला जाए तो KGF है तो ऐसे में अगर पुषपा रिलीज होती है तो ये देखना दिल्चस्प होगा कि क्या ये KGF को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और ये श ने तो अर्ड़ेडी एक ट्रेलर रिलीज कर दिया KGF का जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है आपको कितना वेट है पुषपा का और क्या लगता है अगर पुषपा और के रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियंस इसके लिए ओडियंस पेहद ही एकसाइटिड है एक तो बाहु बली और KGF के बाद फिर उन्हें साउथ इंडस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सोगात मिलने वाली है उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अर्जु इसके अलावा इंडिया की प्रेजेंट क्रश दे क्यूटी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है जाहिर है एकसाइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है लेकिन क्या आपको पता है कि मंदाना की इस दलती के बारे में जो रखते हुए उन्होंने नाम लिया केजी एफेक्टर रॉकिंग स्टार येश का फिर क्या था येश की फैंडम ने भारी मातरा में उन्हें कमेंट्स ट्रोल्स करना शुरू कर दिया उनके इसके नाम से पूरे मीरिया को हिला कर रख दिया आखिर में हार कर खुद रश्मीक उन्होंने अपने फैंसे ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वह रश्मीका एक दूसरे को परसणली नहीं जानते हैं और किसी को भी किसी के भी बारे में ओपिनियन्स रखने की पूरी अजादी है इसके उनके बिहेवियर में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी रश्मीका को उनके नाम पर हैरेस करे ये सब कहा के जिये स्टारर येश ने आप सोच रहे होंगे कि ये बात तो पुरानी हो गई है लेकिन अब जब रश्मीका और येश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी खबरे यूँ ही सर्फिस पर आती रहती है ऐसे में कई अतीत में रश्मीका के मूँ से निकली ये एक बात उनके आज पर असर ना डाल दे वैसे भी आज कल पुराने ट्वीट्स और कमेंट्स का करियर पर असर पढ़ने का ट्रेंट चल रहा है खेर आप हमें कमिन सेक्शन में बताईए कि आपको क्या लगता है क्या पुश्पा की सक्सेस पर भी असर ढाल सकता है ये फिर फिल्म बिन पर चुका है और एक साउथ की सूपर स्टार है जिनोंने इस फिल्म का आधाबाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे ये आक्टर है बुश्पा बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइउन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी गया था वहीं मीरिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग कोई देखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुश पुश्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबु की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जिएफ की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पाथ ने पूर भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है अगर बुची बाबु ने पुश्पा की सीथी तुलना के जिएफ से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जिएफ कभी अलगी स्वेग या उसका दूसरा पाथ आन करेंगे एक तरफ अलो अर्जुन होंगे दूसरे तरफ याश होंगे और याश ने तो अड़ेडी एक ट्रेलर रिलीज कर दिया के जिएफ का जो कि धासू है तो काटे की टक्कर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है आपको कितना वेट है पुश्पा का और क्या ल पुश्पा करते हैं आज की वीडियो अब वो दिन चले गए जब फिल्मों की पुपुलारिटी को केवल उनकी इंडास्ट्रीज में नापा जाता था अब उन्हीं फिल्मों को मोस्ट अवेटिट का टाइटल मिलता है जिनका इंतिजार कोई तेल गूप करनेटा या बॉल एक है साउथ सूपर स्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग आक्शन त्रिलर फिल्म उश्पा जिसके बारे में हर नई खबर फैंस के लिए फिल्म की एकसाइट्मेंट को चार गुना बढ़हा देती है लेकिन कहीं अलु अर्जुन पर लग रहे इन इल्जामों से पूरी म पहानी की शिरुवात होती है एक ट्वीट और एक अनाउंस्मेंट से वैसे तो अलु अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखद घोशना थी लेकिन शायद खुद अलु के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दरसल साउथ के फेमस प्रेडूसर बनी वास और अलु अर्ज के लिए इतना बड़ा शौक बन गया एक्चली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनाउंस्मेंट की जिसमें पुश्पा वेनु स्री राम की आइकन पुश्पा टू बोया पती श्रीनु डारेक्टिव फिल्म और अटाला सिवा की फिल्म और एर मुरू का ड यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्दी शुरू होने वाला हो या हो चुका हो प्लास इस लिस्ट में एर मुरू का डॉस की फिल्म भी शामिल है जिसे अलु ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था जिसके बाद इसके लिए राम कोथी नेनी को अप्रोच किया गय देने के लिए जिनके आपकमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है अब डर तो यही है कि कहीं इस टांट का अलु के करियर पर बुरा असर ना पड़े और लोग उन्हें लाइम लाइट और दिखावे के लिए डेस्करेट ना समझे तो चलिए आप हमें चल्दी से करके जरूर बताइएगा और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना पिल्कुल ना भूलें और फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को वीडियो को आकर तक देखना ना भूलें और अगर आपक सुकुमध और नेदेश ही मुवी है जिसको एक पान इंडिया रिलीज मिलने वाली है और खास बात यह है कि इस मुवी की लीड रोड में हमको अलू अरजुन नजर आने वाले हैं वैसे तो अलू अरजुन का फान बेज इंडिया में कफी समय से पूरे भारतभर में फैला ह हुआ है लेकिन हाँ इसका हायेस प्रपोर्शन साउट के दर्शकों को जाता है और शायद इसी प्रपोर्शन और इसी रेशियो को चेंज करने के लिए अब फाइनली अलु अर्जुन अपनी प्रभास के पराबर आने के लिए प्रभास के ऊपर चड़ना पड़ेगा अब मैं जानती हूं आप काफी कंफूज हो गये होंगे लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बड़ेगी आपकी कंफूजन दूर होती जाएगी इसे वीडियो को पूरा जरूर देखे हैं तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको अपने चानल बॉलिग्राट स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी दोस्मिनाक्षी और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलु अर्जुन की अपकमें पारेंगे रिलीज वाल में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाइप्रोफेशन होंगे वहीं पर वो एक स्मगलर बाइप क्राइम होंगे और इसी रिए मूवी का जादा तरपाट उनको पकड़ने में और उनके चुपने और भागने के लाजवाब तरीकों को दिख आते हैं पुष्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन प्रिटिसर्म या बॉक्स ओपिस पर आई और कोई मूवी नहीं मिल्की प्रभास की सलार से होने वाला है इन दोनों फिल्मों के बीच में काफी ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमन हैं पहली बात तो यह की दोनों के दोनों स आपना नाम जमाने की फोशिष में वहीं दूसरी तरफ यह बात भी सामने आती है कि दोनों की मूवी साउथ इंदास्ट्री से बिलॉग करती है लेकि सिमिलारिटी इसकी लंबे लिस यहीं खतम नहीं होती है दरसल दोनों मूवी की शूटिंग तिलांगना में हुई है और यह कैस लगा रहे हैं कि शायद सलार में भी हमको कुछ ना कुछ समगलीन से रिलेटेट जरूर मिल जाए अब अगर बहीं बात करें सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अभी ऐसी है जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोशिष कर रही है तो दोस्तों अब ऐसा नजर आता है कि फाइनली फिल्म के मेकर्स मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थियोरी और वाली ओपीनिन से निकल कर रियाल्टी को हिट कर रहे हैं और अब जाकर ऐसी मूवी बना रहे हैं जिनमें अक्चुली मरना मारना जायस लगेगा हाला कि सबसे बड़ी बाती है कि फिल्म की रिलीज कैसे रहेगी और बॉक्स ओफिस पर वो कितनी टकर दे पाती है प्रभास की मूवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से ज़ादा हिट करना पड़ेगा आपने मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टानर्ड पे करेंड़ी आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियंस अब हीरो को सिर्फ हीरो के क्यारक्टर में नहीं देखना चाहती उन लोग को पसंद आता है कि अगर नेगेटिव करेंटर को एक्स्ट्रोर करने का मौका मिले और सबसे खास बात यही है कि तीनों मूवी में कहीं ना कहीं ये तीनों negative character होने वाले हैं जिनके exploration के उपर ही movie गूमने वाली है अब इतनी सारी similarities और आज पास की release date तो देखना होगा कि किस movie को कैसा opinion मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं best smuggler gathas तो दोस्तो आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें comment section में जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like और share करें कैसे एक बार फिर पुषपाने लिए के जेफ से inspiration क्या है फिल्म की नई अपडेट पर fans का reaction नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का balling dad studios में पुषपा अलू अजुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलू अजुन फिर एट सैंडल्वोड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलू अरजुन और रश्मी का मंदाना की जोडी को एक साथ देखने को मिलेगा अलू की दूसरी फिल्मों से बिलकुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अवतार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर में टिकेट बिकती है और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिकने का इस बार उन्हें रग्य दवतार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिलकुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उभरी एकसाइट्मेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइट्मेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजे हम बात कर रहे हैं फिल्म से रिसेंटली जुड़े आक्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मिका मंदाना के डाय हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस न्यू इंक्लूजन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफिशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड विनर और पार हाउस ओफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रिडियूस किया गया है जैसा की वीडियो में पताया गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू अजन के साथ एक फेस ओफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशान्त निलवाली गर्ती नहीं करना चाहते जिनकी ब्लॉक बस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिडेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियंस को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़र आ रहे है ऐसा हम नहीं कह रहे है बल्कि ये इस न्यू से इंप्रेस्ट फैंस का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अर्जुन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फहाद अपनी आखों से भी एक्टिंग कर सकते हैं अलू अर्जुन के फैन्स वाकई लगी है कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेंट में बताए कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटिन है कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिलन पुष्पा अलू अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर लगी इस फिल्म में नाशन क्रेश रश्मे का मंदाना को एक वीडिंग लेडी का कास्ट किया गया इस फिल्म को लेकर ऑडियन्स में जितना क्रेश है उतना ही तनाव भी है तनाव इसका कि केजीएफ सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंट्स को औरी दर्शुकों के सामने रखे जा चुके है लेकिन एक बार फिर क्यों इन दोनों के तकरार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी विडियो को पूरा जरूर देखिए को और अगर आपको मारा विडियो पसंदाए बिस लाइक शेय करना भूख करना बूलेगा हमने अपने पिछले ही विडियो में आपको पुश्वा से जुड़ी एक एहनम खबर दी थी कि इस फिल्म के लिए म्यूजिक कम्पोस करने की जिफ्दारी वेरी पॉप्लर एंड सक्सेस्फुल म्यूजिक कम्पोसर डेवी शंकर स्रसाथ के कंदों पर डाली जाती है जिरूने इसका पहला गाना तयाती किया था जो खबरों के अनुसाल सुकुमार और अलू अर्जिन के पहले पस्नित आया था और गाना जुलाई के फर्स वीक में धी दर्शबों के लिए रिलीस किया जाएगा लेकिन मुसीबत ये है कि गाने से फिर एक बार KJF फैन्स और पुष्पा फैन्स आमने सामने खरे नजर आ रहे हैं जैसा कि आप सब लोग चांते हैं कि KJF के सकसेस के पीछे Music Composer अभी पस्रूर का Special Contribution था जिनकी Composition और इसमें पसंद आए कि हर पांच मिनिट में एक आदमी का रिंग टोन में कोई न कोई KJF का सौंग हमें सुनने को मिल ही जागा था अब इस अनॉंस्मेंट में कारण लोग इसे DSP वर्स पस्रूर की तक्रार के तौर पर देख रहे हैं और चानता चाहते हैं कि दोनों मेर बहतर है जिहां आप सोच रहे होंगी कि गाने से सभी फिल्मों में होते हैं इसमें KJF connection क्या है लेकिन आपको बता दे कि गाना DSP ने लिखा है वो सेशली फिल्म में अर्लू अर्चुन की क्यारेक्टर को एक्स्प्रोइन करेगा जी है और वो थी एक पार पार तरीके से और अगर आपको याद हो तो KJF में भी सलाम रॉकी भाई नाम से एक गाना रखा गया था जिससे और आपको इस बारे में क्या लगता है और दोनों फिल्मों से आप इसको वेड देना चाहिए बताए हमें कमेंट्स ने अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना स्टारर हुश्पा ने अनौंस्मेंट के बाद से ही सब की नजरें अपनी ओर कर रखी है इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैंस का बेता हाशा प्यार मिला जिसमें अलू अर् पर मेकर्स इसमें और तड़के लगाने की फिराक में हैं अब क्या नया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूलें तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि किसे भी इंडियन फिल्म की सक्सेस में फिल्म के गानों का खास हाथ होता है और खास कर अगर आपकी फिल्म में डांसिंग सूपरस्टार अलू अर्जुन हो जिसका एक स्टेप भी सेंसेशन बन जाता है तब तो फिल्म के गान प्रियार ही है कि देवी शंक प्रसाद ने हाल ही में पिल्म में अलु अर्जन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सुकुमार और अलु काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं यह सौंग जुलाई के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किय जाएगा तो आपको बता दे कि देवी शंक का प्रसाद इससे पहले भी अनंदम कालू सुकुवालनी मन मधूदू वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉम्पोजिशन इंडस्ट्री को दे चुके हैं जिसमें से आर्या तो अलु अर्जुन की ही फिल्म है इस तरह इन पैन इंडिया फिल्म के लिए इन्हें चुना क्यूंकि इस काम के लिए ऐसे कंपोजर की जरूरत थी जिसकी धुन किसी भी इंडस्ट्री के बैरियर्स को हटा कर पूरी इंडिया की ओडियंस पर एक चैसा ही इंपक्ट करें जहां शायद शब्दों की जरूरत ही ना और देवी शंका प्रसाद ऐसी कबिल्यत रखने वाले कुछ गिने चुने कंपोजर्स में से एक है यूँ तो देवी शंका प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंबिनेशन समझा जाता है लेकिन रीसेंट सोशन मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंका प्रसाद के कंधो की जिम्मेदारी और भी जादा बड़ी और इंपोर्टेंट हो गई है अब वो इसे कैसे निभाते हैं ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा तो खेर अगर आपको हमारी आज की ये वीड अनमी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारी यूट्यूब चानल बॉलीक्राट स्यूडियोज को सब्सक्राइब भी जरूर करें आज की स्क्रेप्ट राइटर है उपासना पांडे भी अलू का नाम भारत के सबसे हांसम आध्यों में लिया जाता है और उसकी उपर से उनका ये रफ लुक तो ना जाने कितने लोगों का पत्ताकार देता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस लुक के पिछे चुपा असली टालेंट कौन है नहीं कोई नहीं हम बता देंगे तो दोस्तो ये चीज तो आपने नोठी की होगी कि हम कई बार आक्टर्स की तारीफ करते हैं वा यार रनवीर कपूर तो पूरे संजदत लग रहे हैं यार रनवीर सिंग ने कापल पाजी का क्या लुक लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वो अमितार लेकिन दोस्तो उसके पीछे हुई मेहनत को अरगनाईस करना हम अक्सर भूल जाते हैं लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि ये बॉलीगाट स्टूडियोस की नगरी है यहां किसी की भी मेहनत अनकही नहीं जाती और इसलिए आज हम इस रात से परदा उठाएंगे कि आ लेन है जी हां दोस्तों अगर आपने पद्मावत में खिलजी के लुक से खौफ महसूस किया था या फिर हैदर में शाहित के लुक पर तालियां बजाई थी या फिर बाजी राव मस्तानी पाद्मावल जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने के लिए मेक अप टुटो आपको बता दें कि आप अंजाने में प्रिती शील के ही टालेंट को सहार रहे थे जी हां दोस्तों ये सारे के सारे आइकॉनिक पिक्चर्स और उनके ये आइकॉनिक लोक उन्हीं की देन हैं इतना ही नहीं मॉम हाकरे शिवाई हवाईजादा हाउसफुल 3 बाला पंगा अं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर करेगा लाइक और शेयर और कर दीजी करने वाले हैं बॉलिवुड में डेब्यू नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चानल बॉलिवाट स्टूडियोस के एक फ्रेश नए वीडियो मे मैं हूँ आपकी होस्त और दोस्त शुती बाहुपली के बाद मेगा ब्लॉग बस्टर हिट मूवी वैकुंता पुरा मुलो ने एक पैन इंडिया मूवी नहोने के बावजूद 200 करोल का कलेक्शन किया था अलू अरजुन की पॉपुलारिटी और उनकी लास्ट हिट मूवी और उनकी अपकमिंग फिल्म पुश्पा राज को लेकर वो काफी ज्यादा तर्चा में गिरे हुए हैं अलू अरजुन का न्यू रॉ लुक भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मूवी की स्टोरी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मारकेट में खड़े हो मगर बावजूद उसके फर्स्ट मूवी पार्ट के ट्रेलर में काफी ज्यादा आक्शन और तबातोर फाइटिंग सीक्वेंस दिखाये गए हैं इस मूवी में अलू अरजुन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है अब सवाल ये खड़ा होता है कि लॉरी ड्रा रोल भी निभाएंगी इस फिल्म की शूटिंग साउट के अलग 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 लोकेशन में की गई है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अलू अरजुन को पुष्पा राज मूवी में चिट्टू डालेक्ट में फिल्म के सभी डायलोग बोलने हैं जिसके लिए अलू अलग स से एक लैंग्विज इक्सपर्ट से ट्रेनिंग ले रहें ताकि वो सही तरीके से अपनी डायलोग डिलिवरी कर पाए उस पाराज एक साथ तमिल मल्यालम कंड़ और हिंदी लैंग्विज में रुलीज होगी रश्मिका मंदाना ने हाली में अपने इंस्टराम लाइव किया था उन्होंने बताया कि पुश्पराज में कुछ ऐसा देखनी को मिलेगा जो कि फैंस को काफी ज्यादा खुश कर देगा और पहले कभी नहीं देखा गया होगा रश्मिका मंदाना इस मुवी को लेकर काफी ज्यादे एक्साइटिड भी है उन्होंने मुवी की करते हुए उन्होंने कहा कि इस वेरी सिंपल एंड स्वीट अक्टर कुश्पाराज की शूटिंग का कुछ हिसा तेलंगाना के मोटो गुडेन विलिज में शूट किया गया है मुवी की शूटिंग के दौरान जब फैंस को अलु अर्जुन के वहां होने की खबर मिली तो पुश्पाराज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकी है बीच में 28 एप्रिल को अलु अर्जुन ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट पॉजिटिव होने की जानकारी भी दी जिसकी कारण कुछ दिन तक अलु अर्जुन होम कॉरिंटीन थे जिसे वहाँ जा वूवी की शूटिंग कुछ टाइम के लिए रुख गई थी ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि फिल्म एस पर स्केडियूल टाइम पर रुलीज कर पाना मुश्किल है तो न्यूज र रुलीज किया गया था लॉंज पर अलु ने अपने सभी रीजन के फैंसे उने देर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए उनका शुक्रिया अधा भी किया उन्होंने अपने नौत हिंज लांगुज में बताया और साथ ही हिंदी में उनके कुछ शब्द बहुत-बहुत धन्यवाद और शुक्रिया ने हिंदी ओडियन्स का दिल जीत लिया उनकी स्पीश के बाद से ट्विटर पर उनके फैंस का उनके लिए प्यार बढ़ता ही जा रहा है और साथ ही नौधिन साइज में उनकी फैंट फॉलोइंग भी बढ़ती जा रही है हिंदी ओडियन्स के और उससे काफी ज्यादा अजमायर भी किया जाता है जिस तरह से हिंदी इंडस्ट्री के आक्टर्स साउट फिल्स में डेब्यू करते हैं फिल्म्स बनाते हैं वैसे ही वो भी हिंदी इंडस्ट्री में ज्यादा ओडियन्स गेंड करना चाते हैं और पुश्पा राज के इ इंडSir्ट्री में ही रहना पसंद करते हैं कि अलुर अर्जुन हिंधी फिन्ङी में काम के लिए काफि yad उनका कहना है कि हर किसी कि और की हिंद इंडस्ट्री का काम भी ऊट काफी इंस्पायर करता है फिलाल उनका फोकस अपनी साउथ इंडस्ट्रीज की अपकमिंग मूवी पर है सबसे ज्यादा हुश्पा राज पर है अलू अर्जुन का बॉलिवोड में आजनी मू कमर आने के लिए फिलाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल भी वो बॉलिवोड मूवी में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पड़ी हैं मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई अलू अर्जुन को पहले अर्जुन रेड़ी में कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया मगर अर्जुन रेड़ी का उस मूवी में काफी इंटेंस रोल था जिसके लिए उन्होंने मना कर दिया था उन्हेंने कहा था कि ये रोल उनके लिए नहीं है अफ्टर दाट अलू अर्जुन की अपकमिंग मूवी पुश्टास बात बताएं तो दोस्तो शदा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और एकसाइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फेल्म और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में कि अब हाँ की सारी फिल्मों का उनके फैंस को लंबा इंधुजार रहता है कि फैंस पूरी कोशिश करते हैं कि उनकी हर फिल्म ब्लॉग बच्चर था है अब पुश्पा की ही बात कर ले तो उनकी फैंस करीब दो साल से इस पिक्ट्र का इंधुजार कर रहे हैं जबसे इस film का पहला कोस्ति रिलीज किया गया था, आने वाले दिनों में कुष्पा का ट्रेडर भी रिलीज होने वाला है, दोस्तों मैं आपको बता दूँ इस film में अलु अर्जुन की ओपुसित, नाशनल स्रस्ट कुष्मिका मान देना नज़र आने वाली है। कुष्पा में विलन की तौर पर पहाद फजिल नज़राएंगे साथ ही इस film को डारेक्ट कर रहे हैं इसको तुमार। दोस्तों कुष्पा आज इतने जादा लाइन लाल्ग में जिलने भी है क्योंकि इस film में बीर जोर पर अलु अर्जुन नज़राने वाले हैं। और अलु अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ एता है क्योंकि हर फिल्में लगातार चल्चा में बनी रहे हैं। अगर कुष्पा सुक्सेस्फुल होती है तो उसका कुछ क्रेडिट अलु अर्जुन के मैसिफ पॉपुलारिटी को भी जाएगा। आज उने सीडियों में बात करेंगी कि आखिर कैसे अलु अर्जुन साउथ के सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउथ का स्टाइच यंग आइकिन कहा जाता है। अलु अर्जुन में जादतर काम साउथ इंडस्ट्री में ही किया है अभी तक वो बॉल्वूर की पीसी फिल्म में अपना डेब्यूट करते हुए नहीं दिखे हैं। जह हम उमीद करते हैं आने वाले जुनों में वो ज़स्ट की किसी करने भी कार्ण करेंगे। फिल्हाल मैं आपको बता दू। उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा था अजब चाइल्ड आक्टर विजयता फिल्म के साथ। उन्हें बच्वन से ही आक्टिंग और डांसुन का शौक रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आर्विटाइजमेंट्स भी मिलने रहे। इसके बाद अलू अर्जुन को उनकी पहले फिल्म मिली जिसमें उने लीड के डार नभाया था और वो थी गंगो की। गंगोद्री पिक्चर लोगो को काफी पसंद आई और इस पिल्म में अच्छा खाता बिस्मस भी किया था। लेकिन अलू अर्जुन के करियर में सबसे बरा टर्णिंग पॉइंट अब आया जब उनकी फिल्म आर्या को रिवेस किया गया। आर्या को अलू अर्जुन के करियर का सबसे सक्सफ़ूल फिल्म कहा जाता है। इस पिक्चर में उनके अक्तिंग स्किल्स की काफी स्वरापना हुई थी। इतना ही नहीं। आर्या पिक्चर के बाद अलू अर्जुन को कई अवार्ड से नवाजा कया था जिसमें फिल्स पेर अवर्ड सी शामिल है। अब बात करते हैं कि आखिर अलू अर्जुन को साउथ का स्टाइलिश सूपर स्टार क्यों कहा जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दो साउथ इंडस्ट्रे में जितने भी चेहरे हैं उसमें से अगर किसी के लुक्स को सबसे जादा अप्रिसियेशन मिलता है तो वो है अलू अर्जुन खास तोर पर उनकी ड्रेसिंग स्टाइल को लोग काफी पसंद करते हैं। दोस्तों हम सभी जानते हैं आने वाले दिलों में अलू अर्जुन की फिल्म पुष्पा रिलीज होने वाली है। इस फिल्म के लिए उनके तमाम पैंस काफी एकसाइटे हैं। पुष्पा बेसिकली एक ग्यांग वॉर फिल्म होने वाली है। इस फिल्म में हमें ये देखने को मिलेगा कि कैसे स्टांडर गुड की इल्लीगल दस्तरी की जाती है और कैसे अलु अर्जुन फिल्म की शुरुवाती दौर में एक खराब इंसान होते हैं लेकिन बाद में उनके जिन्दिकी में काफी बद्लावा जाता है आप पुश्पा क इस मुवी के लिए जहां टॉलीवोड के हाइस पेड एक्टर्स में से एक अलु अर्जुन को कास किया गया है तो वहीं इस मुवी के बाकी की कास और क्रू भी फिल्म इंडस्ट्री के टॉप मैंबर से जुरी हुए है फिल्म प्रोड्यूसर ने अपने लेटेस इंट्यूव्यू में ये बात कंफर्म करी है कि फिल्म को दो हिस्सों में रिलीस करा जाएगा ऐसा करने के एक बड़ी वज़े ये है कि फिल्म की स्चोरी में एक बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा और इस पैन को एक मुवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुंकेन नहीं है इसलिए हीरो और डारेक्टर ने साथ मिलकर ये डिसाइर किया है कि फुष्पा को दो पार्ट में रिलीस किया जाएगा क्या आपको भी ये कुछ सुना सुना सा नहीं लग रहा है ना ऐसा नहीं लगता कि पहले भी एक मूवी में ऐसा हो चुका है जी हाँ बिलकुल सही सोचा आपने मेगा ब्लोगबस्टर पाहु बली मूवी में भी यही हुआ था फर्स पार्ट में भी बहुत बड़ा स्पैंक होने की बज़े से फिल्म को दो पार्ट में रिलीस किया गया फिल्म के आखिर में फिल्म की बैक स्टोरी लाना और पूरी मूवी को रिवर्स में ले जाना ऐसा कॉंसेट पहली बार ही किसी मूवी के जरिये दिखाया गया है कहा जाता है कि गाना है तो मूवी सुपर ही और जहां इस गाने की पूरी प्रेडक्शन टॉप मूजिक डिरेक्टर फ्रेड्यूसर और ओस्कर बेनी स्टार के पास हो ऐसे में देखना दिल्चस्ट होगा कि आखिर कितनी बड़ी सक्सिस इस मूवी को मिल पाती है लेकिन जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि ये मूवी एक पैन इंडिया मूवी होने वाली है तो सोचने की बात है कि जहां साउट सोंग्स में इतने बड़े स्टार को हायर किया जा रहा है ऐसे में क्या इस song का Hindi में भी कोई dub version या new Hindi song भी launch किया जाएगा अगर ऐसा होता है तो इसे movie का Hindi audience के साथ काफी गहरा connection बन जाएगा अब ऐसा करने की एक बज़े ये हो सकती है कि अलू अर्जुन वैसे ही अपने handsome और dashing look के लिए काफी popular है और उनके handsome hot looks और personality एक आम बात हो गई है ऐसे में उनके poster में वही same look दिखा कर audience के बीच इतना crazy पैदा नहीं होता इसे में पूरी टीम में बहुत जादा जोच है फिल्म के पूरी टीम काफी जादा खुश है तर के release पहले ही इतनी बड़ी काम्यादी मिलना South industry के लिए एक आम बात होती ही जा रही जाद होता मुवी के ट्वेलर में कोई डाइड़ाब नहीं है सिर्फ अलू अर्जुन के action scenes, looks और fighting sequences में ताफी तहरका मचा दिया इस उसी कोव में रही फॉरेश के शूट किया गया है जहां हाइप पुलिस और complete security में इसकती पर काम किया गया था क्या आप जानते ही कि international film crew और South के action scenes काफी जादा पसंदाते हैं और साथ एक साथ, शायद से international audience को भी लुखाने के लिए तुष्वा राज की camera handling के लिए चूज किया गया है Polish cameraman Miroslav Kuba प्रेजेंट को जिरान होसके Miroslav पो इंडिया में PC Shriram of Poland का जाता है PC Shriram इंडिया के re-owned cinemato practice में एक है काम कर चिके हैं उस फिल्म में Miroslav के काम पे इंड्रेस्ट होकर ही सुकुमार नहीं अपने upcoming film पुष्वाराज के लिए निम फायर किया Miroslav भी film में हिस्सा बनने का ये मौका पाकर खुश नजर आ रही है और fans भी ये खबर सुनने के पाद काफी ज़ादा खुश बेंगे लेकिन ये खुशी ये पल्स जादा संगे तक नहीं घर पाई दी जी हां सूतरों के मुताबिक खबरों के अनुसार पुरुनों पैंडमिक की वज़ते वो पाफिस जा रही है और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही है बता दे कि अलू अर्चिन Miroslav के साथ काम करने के लिए काफिन ज़दा एक्साइट है और ये एक्साइटन Miroslav के अफ़र्स में भी देख रही थी ट्रेलर लॉंच के दौरान Miroslav ने फिल्म की काफी साधी भी थी थी और फिल्म के हर इविन का चाहे वो फिल्म शुरू करने से पहले हो इस ट्रावल जोन में ट्रखा हुआ है ये एक्सेट फिल्म पर गहरा अज़र डाल सकती है तिकि फिल्म के टीजर से भी फिल्म का गहराई और फिल्ट का काफी पड़त चलता है अब क्या नीव क्रामरामान इस लेवल को मैच कर पाएगा अब इस ट्रावल जोन में आज़कर पॉर्ण चिनमातोग्रावर्स को अख्रोच करने के टेंज चलता है जिससे फिल्म की विर्ट्र कॉलिटी और सामें इंगेश नुपर सामें आतू है अब इस ट्रावल जोन में आज़कर पॉर्ण चिनमातोग्रावर्स अपना कमार तिखाच पिल्म में जिहां पूस्तर है इससे पहले ये कुशिश कुश्पा राज के लिए थी कोई धील लेके सब्सक्राइब नहीं हो पाई अब क्या नया काम के आपका बॉलीग्जाग स्टूइयोज में अलु अर्चिन की अपकर फिल्म खुश्पा ने अपनी एनाउच्पन के बात से धी मीडिया में संसुमी मचा रखी है कभी फिल्म की हिरोई तो कभी फिल्म का विल्म पिल्म की दो पार्ट तो कभी फिल्म का गाना फिल्म आए देन किसी ना किसी कारण से हेड्लाइन से रहती ही है इन सारी अपेज की इंफोमेशन को हम आपको अपनी पिछली वीडियोस में देखी चुके है लेकिन आज हम बो बेसिक इंफोमेशन शेयर करेंगे जिसका जवाब तो सब चानना चाते हैं लेकिन पता किसी को नहीं है ऐसी कौन सी सीप्रेट खबर जान देख लिए हमारी वीडियो को एंग तक देखें और अगर आपको हमारा वीडियो पस लाए तो से लाइप और शेयर करना दिल्कुल ना खुले जबसे को इनकी अनाउंस्टेर हुई है एक सवाल में स्कप के मन में भयकर रखेंगे आपे फिल्म का नाम कुश्पा ही क्यों है कुछ और क्यों नहीं क्या इसके पीछे कोई सीक्रेट बज़ा है इस बारे में कई क्योरी नहीं कुछ क्या पॉडिक है कुछ फिल्म में अर्चुन की मां का नाम कुछ पुछ पुष्पा हो सकता है जित तो बेहर प्यार करते होंगा और उन्जिंटी बहुत के बाद लिए इसलिए हंकी यादों को हमेशा अपने साथ रखने के लिए उनोंने अपना नाम कुछपा की रख लेगे तो कुछ का कहना है कि क्या पता ये लीडिंग लेडी रश्मेका का नाम सेखुलेशन की हद तो तक तक होगी जब उनने ये कहा कि क्या पता दिडिक्तर सुपमार राजश्पिता के बड़े पैन इसी लिए इन डाम रख लिया गय फिल्म में अल्लू अर्चिन की क्यारेक्टर कर नाम कुछपक नारायन रखा गया है जिने सब प्यार से कुछपा बुलाते हैं और इसी वज़े से फिल्म के लिए इस टाइकल को चुना गया आफ़ और पूरी कहानी इस किर्दार के इस किर्द दूही गी बताते ही कि इसके पहले पिल्म का नाम सेशा चलम रखा जाने बाला था तो कि ये पूरी कहानी सेशा चलम में प्रॉमिन स्मगलिंग पर बेस्ट है अगर ऐसा होता तो खुष्पा और केजिये अफ में एक और सिमिलारिटी हो जाती क्योंकि केजिये का अभी ये नाम इस से लिए रखा गया और और इंक्लूसर की और सिर्योसिती लगाने बाला हो गया है ये तो हमारी अगर्जन फांस के लिए बेहत थास हलो नमशकाराद आप चाथ से का स्वागत आप सभी का बॉलिकराग स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ हनुष्कतियागी तो जोस तो आज बात करें आज की फांस की बहुत ज़्यादा फेवरेट और मोस्ट आइलेशन डाशिंग आक्टर अलू अरजन की मोस्ट एंटिसिपेटेड मुवी पुष्पराज के बारे में दोस्तो पुष्पराज का टीजर जब से रिलीस किया गया है और अपने बोधे पर टीजर के सक्सेस्फ में सूकुमार और उनके म्यूजिक कंपोजर डेवी श्री पर साथ के साथ उनका काफी टाइम बाट कॉलाबरेशन हुआ है इसे पहले सूकुमार और अलू ने साथ में दो ब्लाग बिस्टर मुवीज करी थी जो की आर्या और आर्या का सेकंड सीक्वल आर्या टू और ये कि माने तो जहां अलू अर्जुन का एक किर्दार स्मगलर के रूप में नज़र आएगा तो वहीं दूसरा किर्दार बिस्निसमेंग के तोर पर दिखाया जा सकता है अब दोस्तों कुछ पराज के नए और पुराने पोस्टर्स को देखकर अलू अलग अलग रूप्स पर जा रही है ट्विटर पर एक पोस्टर को लेकर एक फान ने अलू अर्जुन के डबल रोल होने की बात थी दोस्तों इस बात पर अभी तक डिरेक्टर सुकुमार ने कोई भी क्लारिफिकेशन नहीं दिया है कि आखिर ये बात सच है या जूट अगर इस बात को सही माने तो हो सकता है कि फिल्म में विलन और आक्टर दोने का रोल अलू अर्जुन साथ में निवाते हुए नजर आया अब दोस्तों सोचिए जरा जैसे बॉलिवर्ड मुवी डॉन में हुआ था जिसमें असली डॉन तक पहुचने के लिए पुलिस वालो ने एक नकली उसी के जैसे तो दोस्तों कुछ ऐसी ही खानी इस बार पिश पर आज में रिपीट तो नहीं की जाएगी स्टॉंग यूमर्स की बात की है कि अलू अर्जुन का दूसरा रोल आजब बिसनिसमें होगा अब दोस्तों हो सकता है कि उस बिसनिसमें के सच्चाए पता लगने के लिए लारी राइवर अलू अर्जुन को बिसनिसमें बना कर माबेज दिया जाए जहां से उनके दंडे को अपरेट किया जाता हो और अब दोस्तों रियूमर्स में कितने सच्चाई है वो तो अब फिल्म मेकर्स क्लियर करेंगे तब ही पता चलेगा वंडर मुवी रिलीज होने का तब ट्रीट इचे अदर लाइक फामिली दोनों ही एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड होते हैं और फिल्म स्टार फैन्स के बिना कुछ नहीं है इसलिए साउथ में देगा जा सकता है केल लूर्जुन की फान फॉलिंग काफी जादा बड़ी है अपने क्लोस फ्रेंड और साथ ही साथ उनके फैन के फिनरल में वो खुद उनके घर गए थे बॉलिवुद स्टार से अक्टस के मुकाबले फैन्स के साथ ज्यादा कनेक्टेड रहते हैं और यही वज़ा है कि नौर्ट इन्या में भी साउथ अक्टस के इस नेचर की वज़ा से उनकी लोग बस्तर होने वाल को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल रहे थे सब अपने अपने तरीके से कहानी अज्यूम करने लगे थे लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू शुरुवात में अलो अर्जुन एक बिजनसमेन के रोल में नजर आएंगे अलो अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके हैं कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं बॉलिग्रास स्ट लेना होगा तो मज़़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलो अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो यह बहुत जादा सूपर हिट है तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए इसलिए हिंदी ओर्डिंश के लिए स्पेशल ही अलो अर्जुन महनत कर रहे है क्योंकि दॉर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लिकिन यह फर्स टाइम हो रहा है तो अलो अर्जुन ने पूरी जान चोग दी ह है एक PR टीम उन्होंने रखी है जो कि आप सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी यह बॉलिबुट के चैनल है उनमें इंटर्व्यू देते हुए नजर आएंगे अलु अर्जुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है क इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगडी है रश्मी का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है सूरिया जो कि अलु अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके ह तो वो विलन का किरदार करने वाले है साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो कि अलु के साथ पहले भी काम कर चुके हैं तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक इसाथ से लगाया जाए और सैंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अर्जुन उनके जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें कि अलु अर्जुन की जो शर्ट है चेक शर्ट दिख रही है बेल बॉंटम पैंड दिख रहे हैं साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो कि 80s के द तब से उनकी सामने आ रहे हैं उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव अलु अर्जुन नजर आ रहे हैं और फिल्म में इसी तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों अंतजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का ये जरूर बताइए और ये नॉर्थ में कितना बड़ा दहमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिए आद से नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राह जरूर लिखेगा और इसी तरह के द अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुष्पा की वर्डवाइड कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुष्पा को हेलो फ्रेंड साब देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियो में सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलू अर्जुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुष्पा और बहुत ज्यादा बज इस फ फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कडी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी यह लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाते और एकदम से धमा का मचाना चाते है इसके लावा आपको बदा दे पुष्पा का बजट भी हाई रखा गया है 1500 करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलु और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर लोग आने लगे थेटर्स में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीस हो रही है उससे 60 करोड यह उक्युपाई कर ही लेगी इतना कलेक्शन यह कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो दोस्तों से 2500 करोड यह फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो 20 करोड का यह ओवर सीज कलेक्शन करेंगी पहले दिन तो इस हिसाब से कोटा लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुष्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलु अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जाद इसके लावा उनके अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दर्जर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत जादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तों इतना तो ये तैह है कि ये फिल्म धमाल ही मचा पाएगी और सेंडल वोड जो लकडी होती है उसक कितना इंपजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली है रश्मी का दर्शकों को क्या इस नए के दास से बदल चाहिए अभी नीत्री की च्छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलो अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी इन तक जरूर देखें अपनी खुबसूरती और क्यूटनेस की वज़ा से हर जग अचा रही है कंड़ अभी नहीं तरी रश्मी का मंदना कभी अपने दिल पिगला देने वाली तस्वीरों की वज़ा से तो कभी अपने जिम वर्काउट की वीडियो से लेकिन जल्द ही जो फिल्म के अगार करें रहेगा और यह अंदर प्रदेश की जंगलोंक से लाल चंदन प्हानी पर अधारित है अलू अरजुन का में एकनल की सोजल मीडिया पर पर ये वर्धृ जिन्हों किस अभीनेत्री ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबु के साथ सारी लेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें तो ये में एक गरी ब्लड़की के अंदाज में दिखेंगी, ट्रशमिक और अर्जून की दोनों फिल्म में अंद्रपदेश के चितू जले कि चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी, जिसके लिए वह प्रोफेशनल ट्रीनिंग भी ले रहे हैं। वही केजीएफ की शीना यानी श्रीनिधी शिट्टी के बाद अब कन्नर व्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जौसी में प्रुणाल ठाकों से पहले रश्मिका कुफल में प्रुणाल वाला गिर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी है सुन्दर और टालेंटेड आट्रिस पर जी हा संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर या राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बदला वहीं दिपेका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजीराव मस्तानी और पदमावत ने दिपेका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजे लीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मेका पर आकर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या श्रीशक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हिट फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुश्पा को मैथ्री मेकर्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आरजन और डारेक्टर को औरतला श्रुवा के साथ फिल्म हाश्टाग एएट्विंटीवन से भी जुड़ गए है फिल्म पुश्पा डारेक्टर सुकुमार, अलुवारजन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद हैं जिन्होंने कई तेल्गू हिट गाने दिये हैं वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की रामचरण के साथ हिट फिल्म रारंग स्थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरान म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात यह है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोक दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच की अज गया था अलू अरजुन्स टेरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिफ पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को लियान में रखते हुए निर्माताओं ने जनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भनसाली की हिरोईन कहीं फिल्म पुष्पा कीजिए फ्टू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब तरह हमाई चानल बॉलिगराफ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिर्प्राइब अलो अर्जन स्टारर पुछपा फिल्म की स्टूडि को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इन फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेंड करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एन एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो, एक्टिंग एन डिरेक्शन एन फॉर्दर मेटर बजट हो इस एफर्ट का रिजल्टन है कमाल का सिनमा जिसके काफी चाहने वाले हैं तो हम सेफली यह कह सकते है कि कॉंटेन के मामले में अब बस बॉलिएट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई डीजियनल सिनमा भी रेच में आ चुके है और कई केसेस में तो बॉलियूट से बड़िया कॉंटेंट परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउट सिनमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउट स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्याद हैं मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाडा क्रॉश रश्मी का मंदाना की फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलु अर्जुन इसी धंदे में काम कर रहे है एक लॉरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपी सद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहां क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फ पिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वह कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का करेक्टर है पुश्पा और प्लोट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुश्पा एक फॉरेस् करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने की बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफी को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बड़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अरजुन और रश्मिका के कैरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें क कांफ्लिक्ट होगा अरजुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फॉरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉंक्लुशन पर पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरस्ट में इसलिए अलु अर पता चल जाता है अपने फोरस्ट प्रोजेक्ट पर काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एकसाइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलु अर्जुन ने सबको सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है पहली बार अलु अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की अलु अर्जुन बहुत ज़ादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत ज़ादा पसंद भी उन्हें किया था और लुक के पीछे मेकप आर्टिस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशीर सिं बहुत सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है तो क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अनॉंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनक अंधेरा सीन नजरा रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वह एक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलो अर्जुन ने उसकर दिया है कि उनकी फिल्म पा कब रिलीज होने वाली जिया दोस्तों उन्होंने ये जो पोस्टर है वो शेयर किया है और पीछे स आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है ये पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुन ने से कैप्शन दिया है है हाश्टेग पुश्पा अलो अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा एक्साइटेड हैं वो फिर से वही मैजिक क्रियेट करेंगे वहीं दोस्तों आपको बता दे पुश्पा एक एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डारेक्ट करें हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और एक्टरस की बात करें तो रश्मी का मंदाना एक बार फिर से जादू विखेने के लिए तयार हैं दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वही हर्मन उत्मन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म म अधारित है फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द घूमती वही नजर आएगी ये दक्षडी आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहारी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें वि को ये फिल्म रिलीज होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है लिए जल्दी से लिग डालिए नीचे कमें सेक्षिन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवुड टॉलिवुड अपडेट्स के लिए विडियो में हुष्टियार ओरा आपकी आज की होस्ट और आज अंबात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंडियन तेलगू लैंग्विज एक्शन फ्रिलर फिल्म है जुसे डारेक्टर अलेखा सूकुमार ने है सूकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर प्रिडियूसर और स्क्रीम राइटर है जो की प्रीडॉमिनेंटली तेलगू सिनिमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शरुवांत आज राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भी असिस्ट किया ह सूकुमार ने अपना डारेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या की द्वारा किया था और ये फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती बाबू, प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनिला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बतादे कि फिल्म पुषपा को प्रडीऊस मेथरी मूवी मेकर जैन एसोसियेशन विड मुद्टम शेटी मीडिया के तहट प्रडीऊस किया था फिल्म पुषपा का मीजिक देवी प्रसाद स्कोरिंग के तहट रिलीस किया था फिल्म पुश्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलगू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जिन में डब्ड किया जाने वाला है जानवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसिस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुश्पा थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को फॉर्मली लाउंच किया था ओक्टूबर 2019 में दिसेμबर 2019 में डारेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था कैरिला के एथी रापिडली फॉल्स पर फिल्म पुश्मा का फर्स स्केडूल कैरुला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड नाइंटीन पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चचा में थे इंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पाठ बन गए रश्मिका मंदानल को एपरिल 2019 में अज़ लीड आक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास्ट राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जिलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुश्पक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी दब सुनील को सपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रैस वीडियोस को सब्स्राइब भी जरूर करें हम जोल्दी लोटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्कृट्प्राइटर है रुशाइट इकनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंग कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एए स्वर मैं आसा ही हो ढूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जी भर सूता और कुछ साहता है तो प्रूब कर लगता जी प्रूब कर दो पर खाता लीन दाता है पुष्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा अब सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिगराश वीडियो में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इलियन फिल्म इंडास्ट्री के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने ओरिजिनल भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में S.S. राजा मॉली की फिल्म बाहु बली दे बिग्निक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गए इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की फ्रिडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रिडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टार प्रभांस की पुप्योनिकी वाजा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्में रादे शामर, आदी पुरुश और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनंद की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म KGF चाप्टर 2 को भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साउथ इंडियन आक्ट्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और स 37 विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये क्रश पहले दिशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बादें बड़े-बड़े हीरोस के सांग काम करके अपने करियर में खू मिशन मजनू ओफर हुई थी आरेस वीपी के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहुतरा मगर हाल ही में सिधात मलहुतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह क कि फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं मगर उनके प्रयास ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के ऑपोसिट फिल्म ढूट रही थी और इस से कहां जा सकता है कि अलू अर्जुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थीएटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश्मिका कि उस ख्वाइश की वज़ा से चली दोस्तों साउथ फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्ची चैक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुनिया में यानि की पूरे देश में चर्चित कर दिया है बहले यह साउथ स्टार की फिल्म पैन इंडिया रिलीज नहीं थी बावजूद इसके इस फिल्म की सक्सेज ने उन्हें पूरे देश में चर्चित कर दिया है अब अलो अर्जुन अपनी अग्ली फिल्म पुश्वा को लेकर बिजी है जो पैन इंडिया रिलीज होने वाली है इस फिल्म को मेकर हिंदी तामेल का लूप कर नर्ड और मलयालम लैंग्विज में रिलीज कर रह वो हैदराबाद में आज प्रशान मेल के बार स्पॉर्ट की गए यहां उन्हें देखने के लिए लंबी लाइन लगी थी अलू अर्जुन ने वहां से निकलने के बाद हजारों फैंस को हाथ हिला कर अभी वादन किया अलू अर्जुन फैंस को इस तरह से उन पर प्यार ब प्रशान मेल कि गजय फ्डू बनकर तैयार है और जल्दी क्येटर वे पहुचने वाल है इसके बाद बीचने प्रबाश की आने वाली फिल्म को पूरा करने की कोशिशच में जूड़े होंगे मीं इस सिटिंग सेज़ पर एक सूपस्चार बनना चाहते हैं अलू अर्जुन और क्या बॉलिवोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका तो आए जानते हैं अप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पागे तो दोस्तों मेरा आप सभी से एक सवाल है क्या आप सभी ने कभी साउथ इंडियन फिल्मे देखी हैं वैसे अगर इस सवाल मुझसे पूझा जाए तो मेरा जबाब होता है हाँ और मुझे पता है आप सभी वीडियो को देख रहे हैं आधे साउथ इंडियन होंगे और आधे होंगे नौर्थ इंडियन वादों से सवाल कर रही हूँ आप लोगों ने भी साउथ इंडियन फिल्म में तो जरूर देखी होंगी ना आप सभी को वो भाषा समझाती ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा इंजॉय करते हैं और वैसे हम कई सारे तीवी चैनल्स पर ये भी देखते हैं कि साउथ फिल्मों को हिंदी डब करकर दिखाया जाता है तो दोस्तों अलू अर्जुन, सुधीर बाबू, महेश बाबू, रजनीकांत ऐसे नाम तो हम सभी ने सुने ही है और इन में से कई आक्टर्स को तो हमने बॉलिवूर्ट में काम करते हुए भी देखा है जहां हमने रजनीकांत को मिताब बच्चन के साथ देखा है महीं एक तरफ शारुकान के साथ भी देखा है और साथ-साथ एश्वर्याराय के साथ उनकी फिल्म रोबोर्ट में तो देखा ही देखा है उस फिल्म को भला किसने मिस किया होगा लेकिन जिस तरीके से इन आक्टर्स को साउथ में पूजा जाता है जिस तरीके से इन आक्टर्स को साथ में प्यार किया जाता है उन्हें वो रिकाग्नीशन उस लेवल कार रिकाग्नीशन बॉलिवूड में नहीं मिल पाता है दोस्तों आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनी कांथ को पूरे साउथ में इस तरीके से पूदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिक्लेयर कर दी जाते है जी हाँ और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस ज़रा बड़ा है यहाँ पर बॉलिवुड में भी इंडियन फिल्मों को बहुत ज़्यादा देखा जाता है तो जब साउथ के मेकर्स ने ये देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो उन्होंने सोचा कि क्यो ना इन फिल्मों का हिंदी डब करकर रिलीज कर दिया जाए फिल्मों में हिंदी अक्टर्स को भी लिया गया है साउथ के मश्यूर अक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को तारीव ने कहा कि अगर उनको कभी उरी जैसी फिल्म ऑफर की जाए तो वो उस फिल्म को जरूर करना चाहें यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अर्जुन रेडी ऐसी फिलमों में वो काम नहीं करना चाहते हैं अब पुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलीवूद में रिलीस कर दी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितने तेजी से अलू एंट्री मारते हैं बॉलीवूद के मार्केट में और आप लोगों को क्या लगता है हमे क्या अलू अरजन की फिल्म पुश्पा में होने वाली है और वशी रौतेला क्या होने वाली है पुश्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीस होगी है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलीक्रास स्टूडियो मैं सोनी कजयार पुश्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई है पुश्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहां उर्वशी फिल्म है उसका हाल ही में शूर शूरू किया था अलू अर्जुन से से भी बहुत सारी तस्वीर लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्हों और टाइट सिक्यॉ चेक शॉर्ट नजर आ रही है नाइंटीज का दौर दिख रहा है इस फिल्म में वो जंगल का पूरा शूट है और साथ ही आपको बता दे इसमें सेंडल वोर जो लकडी होती है उसकी स्मगलिंग करते हुई दिखाई देंगे अलु अर इसमें विजय सेतु पती भी एहम भ कुष्पा एक पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार बड़े परदे पर हमें अपने स्टाइलिश स्टार अलु अर्जुन नजर आएंगे जब हम इन्हें चोटी स्क्रीन पर देखते हैं टीवी पर देखते तो मज़ा आ जाता है लेकिन सोचिए बड़े पर कमाल के होने वाले हैं दोस्तों यानि कि fully entertainment फिल्म होने वाली है क्योंकि एक्शन तो है ही साथ ही आपको उर्वशी रौतेला का धमाकितार डांस भी इस विल्म में देखने को मिलेगा तो दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में जरूर बताएगा फिल्हार इसकी शूटिंग चल रही है और अगले साल तक इसे रिलीज किये जाने का प्लान है तो लिखे नीचे कॉमें सेक्शन में कितना इंतजार है पुष्पा का अलुर जुन आपको कैसे लगते हैं और इसी तरह के दूसरे बॉल का मंदिना की आने वाली फिल्म है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग उपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिग्राथ स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा से जोड़े कुछ नया अपडेट तो इस वीडियो को एं तक जरूर देख जब सर्च इंजिन गूगल ने आक्टरस को नाशनल क्रश ऑफ इंडिया 2020 फीमेल घोशित किया गूगल ने नाशनल क्रश शर्ट करने पर रश्मिका का नाम परिणामों में मिलता है और इसके बाद ट्विटर पर भी रश्मिका नाशनल क्रश हाश्टाग के साथ ट्रेंड करने लगी है और उसके बाद ही रश्मिका ने इसका स्क्रीन शोट अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर भी किया उन्होंने इसके साथ लिखा मेरे फैंस वाकई लिजिनरी हैं मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लोगों से इतना प्यार मिलेगा मेरा दिल मेरे फैंस के पास है 24 साल की रश्मिका दक्षिन भारत के अलावा उत्तर भारत में भी काफी लोग प्रिया है रश्मिका ने कंडर तमिल और तेल्गु फिल्मों में काम किया है और रश्मिका ने 2016 में किरिक पार्टी फिल्म से कंडर सिनिमा में डेब्यू किया था इस फिल्म में रश्म महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की ये अभिनीतरी साउथ की टॉप आक्रिसेज में गिनी जाने लगी है और बड़े-बड़े नाम चीन आक्टर्स के साथ रश्मिका की जोडी बना हुए रश्मिका जल्दी जियोतिका के पती यानि सुपर स्टार सिंगहम सूरिया के साथ काम करने जा रही है टॉलेवड अभिनेता अभिनेता सूरिया जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरावाई पोट्रो कि सफलता के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर हैं और उनकी 40 फी फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही घोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रहे हैं और फिल्म में सूरिया के अपोजट रश्मिका मंदना होंगी वहीं सूरिया महेश बाबू और अलो अर्जन तीनों ही श कि चलते रश्मिका अपने से 13 साल बढ़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेर करने जो रही है लेकिन सारी लेरू केमें अपने से 20 साल बड़े आक्टर महेश बाबू के साथ काम करने के बाद अलो अर्जन के साथ इस बड़ी फिल्म के ओफर को कैसे मना कर सकती थी अभी वहीं आद आती है फिल्म एदेले मुश्किल जब रनवीड कपूर ने नौ साल बड़ी आक्ट्रेस आईश्वर्य राय पर अपने से छोटी उम्रे के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखे कैसे समय बदल गया वहीं क्या समय सही में बदल गया या केवल समय मेल आक्टस के लिए समय बदला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुश्पा में विलिन विजय सेदुपती इतने मशूर हैं अपनी आक्टिंग का लोहा मनवा चुके विजय सेदुपती साउथ के राजकुमार राओ या आयुश्मान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टिर के साथ विजय प्रडियूसर, लिरिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय कमिल फिल्मों में मुख्य रूप में काम करते हैं इसके अलावा कुछ तेल्गू, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं अभिनीता को उनके प्रशन सकों और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है पीजा, सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेटुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अभॉड्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अभॉड्स का सिलसला बरकरा रखेंगे और जल्द ही वो रितु हसन के साथ फिल्म लाबम में भी दिखाई देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अभॉड्स जीतने के बाद पुश्पा में विलन का किरदार निभाना आसान होगा विजय सेथुपति के लिए क्या होगा वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई होते से लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिगराज स्टूलियोस को इस वीडियो के स्क्रिप्ट सिम्रन रावत ने लिखी है इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किनता कम गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुष्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे सेतु पती हो रहे है ट्विटर पर बदनाम आंतरप्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुष्पा की शूटिंग शूरू और क्या इस बार अलू अरजुन से हित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तों आपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या आपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जेहां दोस्तों इस बार लगता है स्टाइल स्टार अलू अरजुन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं बारे नवंबर से शुरू हुई अलू अरजुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग के लिए आंधर प्रदेश के शेश्टलम जंगलों में पहुची पूरी टीम यहां दोस्तों फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रण की शूट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चेहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बन्नी का अफ़तार जहां दोस्तों अलू अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फोस्ट लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोशल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया दोस्तों आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालक दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को नियमे तद्धार पर गोविड-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलु अरजुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकवन अधिकारी की भूमे का निभाती नजर आने वाली है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अबिनीदा विजे सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तों नेगिटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ रिकेट से संबंध है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तों विजे सेतुपती श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरली धर्म की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्तर रिलीज हुआ है ये मोशिन पोसर रिएस होते ही तमिल लोगों ने वज़ सेतुपति पर हमला बोल दिया जियां दोस्तों उनका कहना है कि लाखो तमिलों के हत्यारे श्रीलंका देश के क्रक्रिट सितार beverage की बायो पिक में काम करना एक दम गलत है जही हां दोस्तों मुथेया मुली धरन पर बन रही इस फिल्म का नाम 800 है ट्विटर पर अब तक लाखों लोग है अशाक शेम और विजे सेतुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं दोस्तों लोग विजे सेतुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़े से विजे का फिल्म पुश्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा जो यहाँ दोसदो जब फिल्म के सितारे विजे से टुपती मुश्किलों में पसे हुए दूसरी तरह फिल्म की हिरोईन रशमिका भी इन इंकम टाक्स के चक्रों में पसी है साउथ की आक्ट्रिस रश्मिका मंदाना करे तमल, तेलगो और कानट फिल्मों में काम कर चुकी है वही साउथ में अब वो एक जानी मानी आक्ट्रिस के तौर पर जानी जाती है दोस्तो रश्मिका को साउथ की सबसे महेंगी हिरोईन भी कहा जाता है और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स डिपार्टमेंट ने चापा मारा है अधिकारियों की जाज परताल दौरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए हैं यहां दोस्तों कैश के अलावा घर से प्रौपेटी के कागस भी बरामद हुए हैं वहीं रश्मिका के मादा पेता इंकम टाक्स के चापे पर कुछ भी बड़ात करने से बच रहे हैं रश्मिका के बैंक की भी जान बीन की जा रही है और रश्मिका केवल 24 साल की है और इतनी सी उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपरेट फिल्मों के साथ महेश भाबू और अलू अर्जुन जैसे बड़े कलकारों के साथ काम करने का मौका पाया दोस्तों भाई क्या आप जानते हैं साथ की स्चोल बुली सी दिखने वाली आक्ट्रिस के पीछे छुपी है एक दुखबरी दास्तान हजारों को अपनी क्यूट अदाओं से घायर कर चुकी है रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़े से काफी मायूस थी लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया दोस्तों 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिच शेटी से सगाई रचा दी थी लेकिन ताल मेला बन पाने की वज़े से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया दोस्तों महीं क्या गुर चाहती है अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बंदाना तो बतादे दोस्तों रश्मिका को कोई बड़ा अमीर आदमी नहीं बलकि एक अच्छा इंसान जीविन साथी के रूप में जाईए इतनी महीं गाई में अच्छा इंसान मिल पाना थोड़ा मुश्किल है रश्मिका देखिए अगर अमीर आदमी से ही काम चल जाये तो अरजुन रेडी बाइक उठाए तयार होंगे मैं रश्मिका 2021 की शुरवात ने अलू अरजुन के साथ पुष्पा में दिखाई देंगी साथ ही उनकी दूसरी फिल्मों में पोगरू और सुल्तान शामिल है तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटेबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करें असन पुष्पा की कहानी पर लगा गया है दैन क्यों सिन को बंद करना पड़ सकता है डिरेक्टर सूकुमार को और क्या विशाखा पटनम पहले पहुँची पुष्पा की तीम क्या लेना देना है इस लोकेशन का फिल्म से अल्लो अर्जुन की आने वाली सिन पुष्पा पर एक साहितिक साजिश रच्रे कारोप लगाया जारा है जिसे मूल रूप से लेखक वेमपली गंगाधर ने लिखा था वेमपली ने दावा किया है कि फिल्म पुष्पा की कठानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी वहीं बता दें फिल्म पुष्पा एक तेलगू आक्शन फिल्म होगी जो क्या साउथ को दी प्रमुग भाशाओं के बीच आई दरार हाल ही में लेकक वेमपली गंगाधर ने एक पोस्ट डाली जिसमें दिखाया गया था कि कैसे फिल्म पुष्पा की कहानी के रूप से वही कहानी थी जो लंबे समय पहले प्रकासित हुई थी लेकक ने यह भी बताय कि वह विवाद को भरकाने की कोशिश नहीं है बलकि जंता को पूरे मामले के बारे में जागरू करने के एक छोटी सी कोशिश है उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि फिल्म को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है वेमपली गंगाधर आंदर प्रदेश के कडपपज लेके खलेकक है 2011 में उनकी लगू कहानी संगरा मोलाकला पुनमी के लिए उन्हें साहित्तक आदमी के युवा पुरुसकार में सम्मानित क्या गया था गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलाकला पुनमी तेरा लगू कथाओं का संगरा है ये किसानों के दर्शाओं से इर्द गिर्द बुनी गई है तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था उनकी किताब माय नापू वो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकार जीता किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिल्म के निर्माताओं द्वारा अभी तब कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है हाल ही में चरंजीवी अभीनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोरी के लिए दोशी ठहराए गया है लिखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पठकता उनकी फिल्म के संबान थी वहीं पुषपा, सूकुमार द्वारा लिखित और निदेशिक नई तेलगू भाषा की आक्शन स्रिलर फिल्म है फिल्म में अलू अजुन और रश्मी का मंदाना मुख्य भूमिका में होंगे साथ ही प्रकाश राज और जगपती बाबू सहायक भूमिकाओं में होंगे यह सूकुमार की फिल्म में पुषपा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादनार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है बनी इस फिल्म में पुषपा राज की भूमिका निभाने वाले हैं जिसे मैत्री मूवी में एकस द्वारा बैंक रोल किया जा रहा है फिल्म का स्केड़्ूल विशाखा पत्नम में एक विश्य रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमाल में पुषपा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चल रहा है जिनकी कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तिरमुला के पहाड़ी शेतर शेश चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की ज़ाएगी स्टाइलिश टार अलु अजुने अपनी लॉरी जाइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चित्रित करने के लिए पूरी तरह तगया है इस लॉकडाउन के दुरान रश्मिका ने एक ट्विटर से चित्तुर बोली सीखी है फिल्म के निर्माताओं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वह फिल्म में एक आक्शन सीक्वेंस के लिए के लिए 6 करोड रूपे की भारी भरपाई करने वाले हैं जिस बज़े से ये फिल्म एक काफी एहम सीक्वेंस रहेगी वहीं इस सीक्वेंस में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी ना चूट जाए वरना बैक्ग्राउंड में 2007 के फिल्म एक चालिस की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी छूटी चलना पड़ जाएगा मीडिया में एक्टरस रश्मी का मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए काप्चर किया और हमारा लुमान है कि वेफिन पुष्पा के सेट की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पहंडे डियर कॉमरे रभिनेट्री काले रंग की स्टाइल में स्वैक के साथ गुमती दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्मा लगाए वे दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका भही क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के वीज फिल्मी केमेस्टि जमेगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हमारे चानल बॉलिग्राट पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिलचस्ट ताक्स देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूले आज के हमारी स्क्रिप्ट अलु अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या क्या तैयारिया कर चुके हैं कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हेलो फ्रेंज आप देखरें बॉली ग्रास स्टूडियो में हूं सोनी का जयल अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप ठीटर मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलु अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया तो ये बहुत जादा सूपर हेट रहेगी क्योंकि जो हिंदी ओडियंस है बार अलु अर्जुन ने पूरे जान जोग दी है एक पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आप सारे इवेंट और गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी ये बॉलिवट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलु अर्जुन स बहुत बड़ी एकसाइटमेंट भरी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मे का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है सूरिया जो की अलु अर्जु उनके साथ और भी फिल्मों में नजर आचुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले है साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले है जो के अलु के साथ पहले भी काम कर चुके है तो बहुत सारी जोड़ियां रिपीट हो रही है एक किसाब से लगाए जाए और सैंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अरजुन उनके जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें कि अलु अरजुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉटम पैंड दिख रहे है साथ कि अलु अरजुन का लोग जो की कॉली हैर उनोंने केरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनके सामने आ रहे हैं उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़्यादा एक्स्प्रेसिव अलु अरजुन नजर आ रहे हैं और फिल्में भी इसी तरह का धमाल मचाते आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिए आद से नीचे कॉमें सेक्षन में अपनी राह जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए आज़िए इसी पात के लिए इतना वाइलन्स मेरी यही प्राबलम है सर अग्या इसे अग्यादा जीजाधा है किनता कम गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है एई सवर मैं ऐसा ही हूँ धूख लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जीवर सूता और गुस्सा अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुश्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियो मैं हूँ सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलू अरजुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज़्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोग शेयर किये गए हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो गई थी इस फिल्म को सुकुमार डारेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाते है कि जो शूटिंग और एकदम से धमा का मचाना चाहते हैं इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें गाने लगे थेटर में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीस हो रही है उससे 60 करोड यह उक्यूपाइ कर ही लेगी इतना कलेक्शन यह कर ही ल कमा लेगी वर्डवाइट की बात करें तो बीस करों का यह कलेक्शन करेंगी पहले दिन तो इस लिए ओंस लाइफ टाइंप कलेक्शिन करें तो वर्डवाइट यह 500 करोड की कमा कर सकती है हिंदी तमल तेलगू से ये 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्मे हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइट भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अलू की जितनी भी फिल्में आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डप जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फैन फॉलिंग काफी तगडी है इसके लावा उनके अपोजिट इसमें रश्मी का मनाना दज़र आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत जादा पसंद की जाती है फिल्मों में और आरिया अलु अरजुन के साथ और फिल्मों में भी नज़र आ चुके हैं तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली हैं रश्मी का दर्शकों को क्या इस नए किर्दा से बदल जाए अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलु अर्जुन के फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलि नीतरी रश्मे का मंदना कभी अपने दिल पिगला देने वाली तस्वीरों की वज़ा से तो कभी अपने जिम वर्काउट की वीडियो से लेकिन जल्द ही अभी ग्लामर डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार है उन्हें ए लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अर्जुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलु अर्जुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चरंचीवी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वही रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नेत्री चौबिस साल के सभी नेत्री ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबो के साथ सरीलेरू निक्की व किर्दार फिल्म में वे गाउं की गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंद्रपदेश के चितूर जिले की चित्तौरी भाशा में बोलते दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में म्रुनाल ठाकों से पहले रश्मिका कुफिल्म में म्रुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि को ही दिपेका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजीराव मस्तानी और पदमावत ने दिपेका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजे लीला भनसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोईन धून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका परा कर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीर्शक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलू आरजुन फिल्म फिल्म पुश्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपर हिट फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुश्पा को मैथ्री मेकर्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलू आरजुन और डारेक्टर को औरतला शुवा के साथ फिल वहीं आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की रामचरण के साथ हिट फिल्म रारंग स्थलम में भी देश श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प् फिर रोक दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग काफी जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच किया जगया था अलू अर्जुन्स टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस में पॉजिटिव पा आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंज करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाए चानल बॉलिग्राथ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिम्न ने लिए उनकी स्टूरी को लेकर कुछ क्रेजी फैन त्योरिस क्या है साथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतरिन फिल्म्स के साथ तेजी से पॉप्लिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेंड करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनि वाले है तो हम सेफली ये कह सकते है कि कांटेन के मामले में अब बस बॉलियूट ही नहीं बल्कि साथ में कई रेजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके और कईल केसेindest में ना भटक के सीध्यात है मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाड़ा क्रश रश्मी का मंदाना की मच अवाइटट फिल्म पुश्पा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस तेलगु फिल्म की एंटिसिपेशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बत और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपी सद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल रही है वह है कि फिल्म की फीमेल लीड यानि रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ऑफिसर है और लीड हीरो अलू अजुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैंड एलूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का से सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन तियोरी की तरफ इसमें अलू अर्जुन और रश्मिका के कैरेक्टर की तो पहले हैं से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होगा अर्जुन की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलू मर्डर का पता लगाते हुए फॉरेंसिक रिपूर्ट की मदद से इस कॉन्क्लूशन पर पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सेंडलूट के फॉरस्ट में इसलिए अलू अर्जुन खुद भी रेर सेंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चलाएगा इसी होता है घमासा नियुद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बल्कि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे है अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए अपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनमदिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सबको सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत अपने सूपरस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनमदिन के मौके पर अलग-अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की बहुत सारी फिल्मों के लिए औरेडी अवार्ड जीत चुके है और प्रतिशील हैदर, मौम, 102, नौट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लोक देने के लिए प्रतिशील बहुत जादा मेहनत करी है उन्होंने और ये लोक सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोक शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ह आज ही अनाउंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहारी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो एक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलो बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथी अलो अर्जुने से कैप्शन दिया है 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 पुष्पा लोडिंग इन थिएटर स्रॉम 13th ऑफ ऑगस्ट 2021 एक्साइटेड तो मीट यू आल इन स सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या 2 में भी उन्हें डिरेक्ट कर चुके है फिल्में अलो अर्जुन के अलावा आपको विजह सेतु पती प्रकाश राज जगपती बाबु जैसे कलाका नजर आएंगे और एक्ट्रस की बात करें तो रश्मी का मंदा जाना एक बार फिर से जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वही हर्मन उत्मन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काउम में नजर आएंगे ये फिल्म लाल चंदन यानि कि सैंडल वुर्ड जो लकडी हो आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विजय सेतु पती और अलू और जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले यानि की खदना के अक्षन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कमें सेक्शन में जरूर बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस्त को ये फिल्म रिलीज होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है इस फिल्म के लिए जल्दी से लिख डालिए नीचे कमें सेक्शन में और इसी तरह के दूसरे बॉलिवुड, टॉलिवुड, खलिवुड अपडेट्स के लिए राइटर हैं जो कि प्रीडॉमिनेंटली तेगु सिनिमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शर्वांत आज राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भी असिस्ट किया है सुकुमार ने अपना डिरेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या की द् अंदाना को लिया गया था जगापती, बाबू, प्रकाश राज, धननजे, सुनील, गिरीश उठमन और वेनला किशोर फिल्म में सपोर्टिंग रोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुश्पा को प्रोड्यूस मेथरी मुवी मेकर्स इन एस्सोसियेशन विद मुत्तम श चैनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोडेक्ट अनाउंस किया था महेश बाबू के साथ, लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रिएटिव डिफरेंस की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका नेक्स प् के सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबॉरेशन है साथ में, सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेड सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था, आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लाँच किया था ओक्टूबर 2019 में, डिसेंबर 2019 में डारेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था, केरिला के अथी रैपिडली फॉल्स पर, फिल्म पुष्पा का फर्स स्केडूल केरिला में ही शूट किया था, फिल्म को कोविड-19 पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया था, फिल्म की मंदानल को एपरिल 2019 में अज लीड आक्टर कास्ट किया था, और जगापती बेबी और प्रकास्ट राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया था, आपको बता दे कि जुलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया असी तब सुनील को सुपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था, बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रैस वीडियोस को सब्स्क्राइब भी ज इतनी सी बाद के लिए इतना वाइलेंस, मेरी यही प्रॉब्लम है सर, मारता ज्यादा हों किंता कम, गिंग कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है, फाइटिंग है, सर मैं ऐसा ही हूँ, भूख लगती है तो पेट पर खाता, नीन दाती है तो जी भर सूता, औ और कोई साहता है तो प्रॉब करादा क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरूआत क्या साउथ की अगली कॉन्ट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिगराश वीडियोज में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तों आपने ये तो अभी अभी जरूर देखा होगा कि साउथ इलियन फिल्म इंडास्ट्रि के कई फिल्म में पैन इंडिया रिलीज यानि की अपने ओरिजिनल भाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है ये ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में SS राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स्टाप प्रभास की पुपुलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहू को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आधी पूरुष और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनन्द की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म केजिएफ चाप्टर टू को भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रेसेज ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे की श्री देवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी को जब भी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वो सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये करश पहले दिशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बाद ही बड़े बड़े हीरोस के सांग काम करके अपने करियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू, तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी करियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्मे और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हाँ कह दिया था इसमें उनके उपसिट होंगे सिधात मलहुतरा मगर हाल ही में सिधात मलहुतरा का करियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे है मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिक अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के आपोसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अरजुन की एक फिल्म आई अलू अरजुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अर्डुन इस वक्त फिल्म इंडिस्टी की सबसे चर्चित एक्टर हैं उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुल्य जिर्संग अग्ली फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवार का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है एक मीटिंग के बारे में नीजे कमेंग बॉक्स में अपनी राइच शेयर करें कि अब अब कि अब कि कि अब कि कब तक रालीस होगी फिल्म पुष्पा के तिने अब अवाद्स जाब तने इतने अब स्क्मध्स जी नहीं है चुकी है रश्मे कमंदना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है में तहें दिल से आप सब का स्वागत करती हूं बॉलिगराद स्टूडियोस की आज की इस नई वीडियो में जहां हम बात करेंगे अपकमिंग फिल्म पुश्मा के बारे में तो दोस्तों आप इस व बिना किसी देरी के जैसा कि आप सब जानते हैं कि पुश्पाइक अपकमिंग इंडियन तेल्गू लांगवज आक्षिंत्रुला फिल्म है जिसको लिखा और डारेक्शन कर रहे हैं सुकुमार इसे प्रडियोस किया है नवीन यरनेनी और वाई रविशंकर ने जो मैथ्री मुवी मेकर्स के असोसियेशन में मुट्टम सेटी मीडिया से हैं अब दफिल्म स्टार अलु अर्जुन आन रश्मी का मंदिना जबकि जगपती बाबु भी है प्रकाश राज धनन जय और सुनील भी सपोर्टिंग रोल में नज़र आने वाले हैं जैसा कि प्रशंसक पु को होगा वर्तमान में निर्माता फिल्म के लिए रश्मिका मंदिना के हिस्से की शूटिंग कर रहे हैं और रश्मिका जो की प्रमुग महिला का किरदार निभादी नज़र आएंगी वहां हर बार सेट से तस्वीर साजा करती रही है पिंकवला के रिपोस के अनुसार पु केरदी मुली के एजेंसी छेतरों में दो बिजी स्केडियूल स्रापप किये हैं अब हम अपने शूट में सहीयोग और सहीयोग के लिए आदिवासी और प्रशासन के प्रति अपना आभार प्रकट करना चाहते हैं जिसके बिना हमाई शूटिंग पूरी नहीं हो पाती थां इस सारी फिल्में 2020 में ही रुलीस होने वाली हैं दोस्तों अवार्ज की बात करें तो हमारी इंडियन नाशनल क्रश यानि की रश्मिका मंदनानी अभी तक पाच अवार्ज जीते हैं जो की हैं वही उन्हें 9 नॉमिनेशन में भी लिया गया था रश्मिका मंदना आज की डेट में उस लिस्ट में भी शामिल होती हैं जो की महंगी अक्रिस के बारे में होती है तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं क्या रश्मिका अपना जादू बिखेर पाएंगे फिल्म में अपनी क्यूटनेस और होटनेस के साथ और अलो अर्जुन के साथ काम में उनकी फिल्म हिट होगी या फिर नहीं हमें कमेंट से क्या इस दिले की वज़ा से पुषपा की रिलीज डेट पर भी फर्क पर सकता है पॉलिग्रेट स्टूडियोज में आपका स्वागत है अलो अर्जुन ने एक दो वर्ट्स में ही पुषपा फिल्म के बारे में क्या अपडेट दी है फिल्म्स और टेलेविशन के फुल फॉर्म में काम करने का सिलचिला अभी दो तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था कि अभी से ही इसमें आच्छाने आने लगी पढ़ते हुए कोवीट के इसे एक बार फिर से इंडिया के लिए सरदत बने हुए है और इसी कारण से काफी सारे मुवीश या तो थेत्रिकल रिलिस को अभी के लिए स्किप कर चुकी है या फिर करेंटली शुट हो रहे ही फिल्म्स के शुट शीडियूल में गरबरी हो गई है और कास्ट और क्रियू की सेफटी को मद्यनजार रगती हुए इन शीडियूल को अभी पोस्ट पॉन ही करने में मेकर्स ज्यादा तवाजो दे रहे है इसे डिले का शिकार हुई है अलो अर्जुन की पैन इंडिया रिलीस पुषपा इस फिल्म की शूट स्टार्ट हुए काफी टाइम तो हो चुका है पर अभी तक इस मैसिव प्रोजेक्ट के दो शीडियूल ही पूरे हो पाए थे अब जैसे ही इसका अगले शीडियूल की तयारी कास्ट एंड क्रियू ने शुड़ू की तो इनका रास्दा कार्ट लिया कोडोना ने क्योंकि फिल्म काफी बर स्केल पे बनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है इसमें क्रियू भी काफी ज्यादा काम कर रहा है पर जैसे कि हम सब जानते हैं सुकुमार एक ऐसा डारेक्टर है जो शूट के मामले में कोई जलबाजी नहीं दिखाते इनका सिधानती यही है ताइम चाहे जितना लग जाए पर हर काम होगा तसलिबख तो शूट तभी शूड़ होगी जब कंडिशन थोड़ा कंट्रोल हो जाएगा फिर चाहे इस दिले की भरपाई फिल्म के रिलीज डेट को खिसका के ही क्यों ना करनी परे हाला कि रिलीज डेट पे मेकर्स तभी कुछ फाइनलाइस कर पाएंगे जब फिल्म के शीडियूल टाइम से शुट हो पाएंगे और शीडियूल में देरी का सीधा मतलब है रिलीज में देरी पुषपा को लेकर अभी तक कोई खास अपडेट नहीं आया है लेकिन कायास तो ये भी लग रहे थे कि शायद मेकर्स इसका टीजर अरजुन के बरदे 8 अप्रेल को रिलीज कर दे अब ये वायदा पूरा होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन अभी तक जो अपडेट हमें अलो की तरफ से मिला है वो तो मात्र दो तेलिगू वर्ड्स का है खगे देले अब इसका क्या मतलब है ये हम अभी क्लियर कर देते हैं अलो अर्जुन एक तेलग मूवी के लांच इवेंट में चीफ गैस्ट वन कर गए थे तो वहाँ जब उनसे पुछपा की शूट के बारे में डीटेल पूछी गई तो उन्होंने इस सिर्फ दो शवदों में बयान किया कगे देले जिसका लूसी मतलब ये है कि फिल्म की शूट मस्ट तेजी से चल रहा है लेकिन इसी तेजी पे लगाम अब लगने ही वाला है वजा है कोड़ोना आप यू मान ही लो कि शूट मस 200 की स्पीड से चल रही तो इसी बीच कोरोना नाम का स्पीड ब्रेकर सामने आ गया अब इसी कारण से स्पीड तो कम करनी ही पड़ेगी और यही करना भी पड़ा है पुश्पा फिल्म के मेकर को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सा साइटीड हो गए है इस वीडियो में हमें अलू अरजुन का चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन उनका अंदाल सी उनकी सबसे बड़ी पहचान है जहां इस फिल्म का चोटा टीजर भी कमाल का है दोस्तों देखा जा तो वहीं कुछ दिनों पहले फिल्म के विलन क से फैन्स को इंट्रोड्यूस करा दिया जहां बताया गिया कि इस फिल्म में नैशनल अवार्ड विनर मलयालम एक्टर फहाद फासिल फिल्म में विलन के करेक्टर निभाएंगे इसक्रिन पर अलू अरजुन और फहाद की टक कर देखने लाएक होगी दोस्तों बात करें फ पुलिस वालों से बचकर भाग रहे हैं अब ये सीन में ऐसा क्या हुआ है कि अलू अरजुन भाग रहे हैं और उनकी चेहरे पर रेड कलर का ये कपड़ा क्यों है तो दोस्तों पता चलेगा जब फिल्म 13 अगस्त को रिलीज होगी आपको बताते कि इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार ये फिल्म 13 अगस्त को तेलगू तमिल हिंदी का नर्ड और मल्यालम में रिलीज होने वाली है इसे प्रोड्यूस करें मैत्री मूवी मेकर्स और मुत्तु सेटी दोस्तों बात करें मेकर्स की फिल्म की तो उनका कहना है कि इस फिल्म को पैन इंडिया क को ध्यान में रखते हुए और उनके ओडियंस को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है ताकि इसका आनंद सभी लेंग्विजिस के दर्शक उठा सके क्योंकि इस फिल्म से अलू अर्जुन मैसिव स्टार पावर है इसलिए मैं पूरा विश्वास है कि इसकी कहानी को ज़्यादा लोग पसंद करेंगे फुश्पाफ फिल्म की कहान ही एक एक एक्शन एंटर्टेनिंग स्टोरी है जिसके जरीए दर्शकों को फ्रेस और जबरदस्ट कॉंसेब्ट देखने को मिलेगा वेल दोस्तों देखा जा तो अलू अर्जुन की जितने भी फिल्में होत इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं किनता कम गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है ऐसा कौन सा कारण था जिसकी वज़े से पुषपा मूवी से विजे सेतुपती की एक्जिट हो गई और उनकी जगह कौन लेने वाले हैं साउट स्टार अलू अजुन की नेक्स्ट फिल्म पुषपा के लिए सभी लोग काफी एकसाइट हैं और ये जानना चाहते हैं कि 2020 की हिट अल्ला वैकुंठ पुरम अलू के बाद वो क्या कुछ नया लेकर आ रहेंगे तो आपको बता दे कि इनकी अगली फिल्म होगी धाकर अक्शन एंटर्टेनर पुषपा की स्टोरी रेट सांदल वोड की स्मगलिंग पर बेस्ट होगी जिसमें अलू हमें इसी धंडे में काम करते वे लॉरी ड्राइवर बने दिखेंगे इनी के आपकोजिट फिल्म में रश्मिका मंदाना भी होंगी इनके रोल के बारे में हमें जादा कुछ पता नहीं लेकिन हेरो हेरोन के अलावा एक और इंपॉर्टेन्ट रोल होता है स्टोरी में जी हाँ वो है विलन का विलन के रोल के लिए भी मेकर्स ने एतागड़ा कंटेंडर पहले चुना था जो की थे विजय सेतुपती और सीरिसली एक ऐसे अक्टर है जो साइड रोल में होके भी में अक्टर की परफॉर्मन्स पो डॉमिनेट कर देते हैं और दिली तमन्ना तो यही थी कि काश यही होते फिल्म में विलन पर मेकर्स को इन्हें हटाना पड़ा और इसके रिगार्डिंग रीजन्स भी देते हैं अलावार्ण यह ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को इसकी जड़ों से ही इगला देओ तुम जड़ा सा खून देकर इतुना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसके कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पतर का उसको फर्क नहीं पड़ता जुस्तान में बहादू बेटों की तब ही नहीं है इस मुक्ति मिट्टी उतके वरूं से नहाई हूए अबने एक राक्चस को तो दबोच हुए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा जाए अबने एक राक्चस को अबने इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला दिया तुम जड़ा सा खून पे कर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पतर का उसको फर्ख नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों से तवी नहीं है इस मुक्त इमेट की उटके उन से बहना ही हुए उनने एक राक्चस को तो दबोच हुआ लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लेकिन उ अलावार्ण यह ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया ना कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इपला गया तुम जड़ा साथ खून देकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पत्था का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है इस मलक की मिट्टी उनके वरून से नहाई है उनने एक राक्षस को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिए आख बुच्छ को एप लिए ये आख मोई जिखा ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिजिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इपला देगा तुम जरा सा खुन पे कड़ इतुना तर गए इससे पहले कि मैं खुन की नदियां पहाद मुत्तफ़ा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पत्थर का उसको फर्क नहीं बड़ता जुस्तान में बड़ता शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को दोड़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट डिपलॉई की भागरा पेट की पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लित्वत शोड़ पर जिने आठ भूलियों के निशान जिन पर भरोसा करते हैं उनसे दुखा खाना क्या होता है मुझे पता है इसे छोड़ के गलती कर दिया कार्द देने का था उसे उसे इसे स्टाथी मजद खुखानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी भड़ गई थी क्या अरे इस तिया करताम नहीं हुई पुश्पा नाम सुनके फ्लावर जाने क्या मैं इतर टांग अड़ाने को नहीं आया कि राज करने के लिए आया मैं राज करने के लिए आया मैं कर दो पहारी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये पूल से लगपत शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा इसी कोशिश में पुश्पा पर बसाई गोलिया उतारा है कि पुश्पा कम भी रूप से जखनी गवा है शेशाचलम के जंगलों में पुश्पा को ढूनने के लिए पुलीस ने एक्सपेशन यूनेट देपलोई की है इस पुश्पा करते हैं उनकी फुटेज अब अब हमारे सिटी केवल स्क्रीन पर देख सकते हैं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो सम्झो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछे ले तो सम्झो पुश्पा आया है अब रून पुश्पा का पुश्पा को ढूड़ने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट देप्लॉई की भावरा पेट की पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्वद शोड़ने आठ गोलियों के निशान जिन पर भरुसा करते है उनसे दूखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़ के गल्ती कर दिया तार्ट देने का था उसे तार्ट दूखानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी फड़ गई थी क्या कर दो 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 कुछ पानाम सुक्या फ्लावर्स अंजे क्या कर दो कर दो कि मैं इतरी टांग अड़ाने को नहीं आया कि राज करने के लिए आया मैं पहारी उपर पुलीस ने पुषपा की कुछ कपड़े बरामत किये पुल से लफपच शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ए यह क्या कर रहा है तुछ पुषपा हुआ दिरुपती जेल से फराए इसी कोशिश में पुलिस ने पुषपा पर बसाई गोलियां उताचरा है कि पुषपा कम भी रूप से सख्मी गुआ है शेशा चलम के जंगलों में पुषपा को दूने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनेट डिपलॉई कि है अब पस यही देख रहे हैं कि पुषपा पैसे किस तरह कमाता था बल तुमा लम है तिये का पुषपा लूं पैसों का क्या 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 दो अब पुषपा नहीं कर वाई पुषपा नहीं हमारे एक पनदाए पर यह वो आम परीगों को खाना खिला था रेकिंग निज जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्वलेंस कामरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है यह कैमराज जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी पुटेज अब आप हमारे स्टी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुषपा आया है अबरूज मॉस्वागा अबरूज मॉस्वाग